Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे हम लोग कि Moment of inertia क्या होता है। तो Moment of inertia दो टाइप से हो, निकालते हैं हम लोग। एक Moment of inertia जो होता है वो एरिया के अकॉर्डिंग निकालते हैं और एक मास के अकॉर्डिंग निकालते हैं। तो जब एरिया के अकॉर्डिंग निकालते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, Area moment of inertia. और मास के अकॉर्डिंग जब हम लोग निकालते हैं तो उसको बोलते हैं Mass moment of inertia. तो Area moment of inertia या Mass moment of inertia ये तो बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है कि बॉडी कैसा है, टू डी में है या थ्री डी में है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग उसका रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि Moment of inertia होता क्या है या फिर normally mass moment of inertia क्या होता है। तो देखते हैं कि सबसे पहले इसका देखते हैं रिप्रेजेंटेशन फिगर का, इसके बाद हम लोग देखेंगे कि स्टेटमेंट्स क्या होता है, डिफिनेशन क्या होता है। तो जब किसी भी बॉडी को उसके एक्सिस के रेफरेंस में रोटेट किया जाता है तो बॉडी क्या करता है, रेसिस्ट करता है। एंगुलर एक्सीलरेशन जो होता है बॉडी में उसको रेसिस्ट करता है। तो क्या होता है कि जब बॉडी उसको रेसिस्ट करता है तो उसका mass and distance of centre of gravity जो होता है फ्रॉम द एक्सिस, तो उसका क्या होता है, स्क्वायर होता है। Product of mass and square of distance of centre of gravity होता है। तो सपोज एक बॉडी है, लेमिना है, और इसको किसी एक्सिस के रिस्पेक्ट में हम लोग रोटेट करते हैं। सपोज ये एक्सिस जो है हमारा वो ओ एक्स एक्सिस है एंड ये जो एक्सिस है ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है एंड ये वाई एक्सिस है, और इसका distance of centre of gravity G जो है इस पॉइंट पर है। तो Moment of inertia का डिफिनेशन क्या कहता है, Moment of inertia और mass moment of inertia a quantity expressing a body tendency to resist angular acceleration. जो कि जब बॉडी को हम लोग रोटेट करते हैं तो रोटेट जब करते हैं तो एक ऐसा पॉइंट आता है, एक ऐसा सिचुएशन आता है कि उसका जो टेंडेंसी होता है बॉडी का एंगुलर एक्सीलरेशन उसको रेसिस्ट करता है। The tendency of resist the angular velocity by the bodies is known as moment of inertia. तो जब इस बॉडी को इसके एक्सिस में या तो ओ एक्स एक्सिस में, एक्स एक्सिस के रेफरेंस में या वाई एक्सिस के रेफरेंस में हम लोग रोटेट करते हैं तो क्या करता है, बॉडी जो है रेसिस्ट करने से रोकता है, बॉडी जो है रेसिस्ट करता है, रोटेशन को रेसिस्ट करता है, तो जो उसका टेंडेंसी होता है तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Moment of inertia बोलते हैं। ऐसे सिंपली हम लोग जो फॉर्मूला के फॉर्म में इसका डिफिनेशन देते हैं तो क्या होता है कि जो Moment of inertia है या mass moment of inertia है वो बॉडी के मास एंड उसका distance of centre of gravity जो होता है उसका प्रोडक्ट जो होता है वो distance of centre of gravity का स्क्वायर एंड मास का प्रोडक्ट होता है। तो देखते हैं हम लोग यहाँ पर कि अगर ये हमारा जो लेमिना है, बॉडी है, और इसका एक्स एक्सिस में जब हम लोग Moment of inertia निकालेंगे तो यहाँ से इसका distance of centre of gravity जो है, सेंट्रॉयड जो है, ये हमारा एक्स एक्सिस पे ये वाई है, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है ये वाई है। तो इसका Moment of inertia जो निकालेंगे according to definition of moment of inertia, तो definition of moment of inertia क्या कहता है कि जब हम लोग एक्स एक्स एक्सिस पे निकालेंगे तो क्या कहता है कि जब जब बॉडी को किसी एक्सिस के रेफरेंस में रोटेट करते हैं तो उसका मास का जो प्रोडक्ट होता है, सपोज ये लेमिना जो है इसका मास जो है वो एम है, तो mass moment of inertia इसका क्या होगा। तो क्या कहता है definition mass moment of inertia कि जब किसी भी बॉडी को उसके एक्सिस के रेफरेंस में रोटेट किया जाता है तो मास का जो प्रोडक्ट होता है एंड एक्सिस से रोटेशन एक्सिस, सपोज हम यहाँ पर एक्स एक्सिस का रोटेशन लिए तो एक्सिस के रेफरेंस में जो बॉडी का रोटेशन होता है तो distance of centre of gravity जो होता है या सेंट्रॉइड जो होता है उसका प्रोडक्ट एंड स्क्वायर होता है। तो mass and distance of centre of gravity या सेंट्रॉइड का जो स्क्वायर होता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, Moment of inertia. तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि Moment of inertia क्या होता है। जब बॉडी को किसी एक्सिस के रेफरेंस में उसको रोटेट करते हैं तो उसका जो मास, बॉडी का जो मास है and distance of centre of gravity या सेंट्रॉइड जो है, तो मास एंड सेंट्रॉइड का जो स्क्वायर है एंड इन दोनों को प्रोडक्ट जब हम लोग करेंगे तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, Moment of inertia. और डिफिनेशन में क्या बोल सकते हैं हम लोग, जब किसी बॉडी को किसी एक्सिस के रेफरेंस में हम लोग रोटेट करते हैं तो बॉडी का जो है tendency of resist the angular acceleration is known as Moment of inertia, body जो है रेसिस्ट करता है एंगुलर एक्सीलरेशन को जिस टेंडेंसी से, तो टेंडेंसी होता है बॉडी के पास जिससे कि वो एंगुलर एक्सीलरेशन को रेसिस्ट करता है, तो उसको हम लोग मास moment of inertia कहते हैं। तो उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा कि Moment of inertia या फिर मास moment of inertia क्या होता है। अगर हम इसी को एरिया के रेफरेंस में अगर निकालें तो क्या होगा, A Y square, A Y square होगा, I X X is equal to A Y square होगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।